ऐसलाम लेकुम वीवर्स आज हम बनाने जा रहे हैं वेजटेबल स्प्रिंग रोल्स तो आए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक कडाही ले लेंगे और उसमें थोड़ा सा कुकिंग और शामिल कर लेंगे स्प्रिंग रोल्स को बनाना बहुत ही असान है आप इसमें अपनी मर्ज़ी से कोई भी सबसे शामिल कर सकते हैं जब ऑल गरम हो जागा तो इसमें वन बै वन सबसे डालके हम इसको पकाएंगे ऑल गरम होने के बाद सबसे पहले मैं यहां पर मतर शामिल करूँगी प्री करोंकि मतर को पकने में थोड़ा सा टायम लगता है तो इसलीभी सबसे पहले हम इसमें मतर शामिल करेंगे इसको मिक्स करेंगे मैं यहाँ पर 4 तरह की सबजियां इस्तमाल कर रही हूँ मटर, गाजर, शिम्ला मिर्च, बंद गोबी और इसमें हम चिकन भी शामिल करेंगे मटर डालने के बाद इसमें मैंने गाजरें डाल दी है गाजरों को मैंने मोटा कदुकश कर लिया था आप इसको बारीक चॉप भी कर सकते हैं गाजरें और मटर थोड़ा सा पकने में टाइम लेते हैं इसलिए पहले मैंने इनको थोड़ा सा पकाया है तकरीबन 3 से 4 मिनिट हम इसको पकाएंगे इसके बाद इसमें हम शिम्ला मिर्च जो के बारीक कटी हुई है चोटी और बरी कटी हुई है चौप नेकी हुई तो इसको हम इसमें शामिल कर देंगे और मिक्स करके अच्छे से पका लेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल इजी लाइश्टाइल विद निदा को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबा दे ताके हर नयाने वाली वीडियो आपको मिल सके सब्सक्राइब के साथ यहां पर हम चिकन भी शामिल करेंगे चिकन को मैंने पहले से ही बॉयल कर लिया था थोड़ी सी काली मिर्च और नमक डाल के और जब वो ठंडा हो गया था इसको इस तरह से हमने चोटे-चोटे पीसे में डिवाइड कर लिया है आप इसी तरह से चिकन को बॉयल करेंगे अगर आपके पास काली मिर्च नहीं है चिकन बॉयल करने के लिए तो आप सिरुफ इसको नमक डाल के भी बॉयल कर सकते हैं अब बोईल के हुए चिकन को हम सब्जियों में शामिल कर देंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे अब इसको हिलाते हुए तक्रीबन 2-3 मिनिट के लिए हम जस्ट पकाएंगे क्योंकि हमारी सब्जियां भी और मौस्ट नरम हो चुकी थी और चिकन तो पहले ही हमने इसको टेंडर कर लिया था मतलब वोईल कर लिया था अब आप इस बात का धियां रखेंगे कि आपने सब्जियों में क्रंच को रहने देना है मतलब ज्यादा ही सब्जियों को आपने सॉफ्ट नहीं कर लेना यहां पे मैंने थोड़ा सा ग्रीन प् कि यह बिल्कुल भी पकने में टाइम नहीं लेती अभे में इसमें स्वाइसी शामिल करें गे सबसे पहले हम इसमें नमक शामिल कर देंगे मैंने यहां पे 1-1 ola भी स्पून नमक लिया है चीकन में भी नमक था क्योंकि हमने इसको बॉil किया था पॉल चीकन के नमक की वज और तू से थ्री स्पून ही यहां पर मैंने हॉट सोस ली है फ्लेम आप बिल्कुल ही स्लो रखेंगे ज्यादा हाई नहीं होगी क्योंकि सब्सक्राइब हमारी हमारी पाक चुकी है अब हमने सिर्फ इसको मिक्स करके तकरीब एक से देड़ मिनट के लिए यहां पर पका लेना इन्होंने अपना कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं किया स्टफिंग को मैंने एक बाउल में निकाल लिया था ये वेजइटिबल स्प्रिंग रोल की हम यहां पर पटी तियार कर लें पटी के लिए हम यहां पर मीर्द आ लेंगे मैदे में तकरीबर हाफ टी स्पून हम नम्क करने के बाद तीन Θी स्वूँंग को मैंनिक कर मिक्स कर लें आपने बिल्कुल नरम हातों से इसको गुंदना है आटा गुंदने के बाद इसको तक्रीबन 10-15 में ट्रेस्ट पे रखेंगे उसके बाद मैंने एक पेड़ा बना लिया था और इसको बरीक बेल लिया था बेलने के बाद इसको स्क्वेशिप में कट कर लिया है और अब रोल लाइट गुलड़न कलर आज़े इस तरह से इसी तरह से मैने तमाम पटियां त्यार कर लि Teil अब पटियां त्यार होने के बाद इसमे स्टूफिंग शामिल करें गे इस तरह से इसको रूल करेंगे और इसको बाइंट करने के लिए यहां पे मैं सलरी का यूज करूंगी ऐसे हम इसको लगाएंगे और अच्छे से बंद कर देंगे स्लरी मैंने कार्ण फ्लॉर से त्यार की है कार्ण फ्लॉर मैंने डेड़ चमच लिया था तो इसमें थोड़ा सा पाने शामिल करके पतला सा बेटर बना लिया था रोल्स मैंने स्टफिंग अड़ करके तमाम त्यार कर लिये थे पैन में ऑईल गरम करेंगे आप इतना रखेंगे कि हमारा हाफ रोल इसमें बाहर हाफ अंदर हो ज्यादा इसमें ऑईल शामिल नहीं करेंगे और इसको अच्छे से वन वे वन डालेंगे और पका लेंगे लाइ तो आप मैं एक वेजरिबल रोल आपको तोड़के दिखाऊंगी तो ओपर से तो यह बहुत ज्यादा क्रेस्पी था वाओ अंदर से भी यह बहुत ज्यादा डलीशियस था इसको हम चिली गार्लिप सॉस के साथ सर्फ करेंगे आप इसको जरूर ट्राय करें मुझे अपनी सकतों करेंगे शर्ण चेजर रोल आपको जरूर को जरूर करें मुझे वे जरूर बहुत जरूर करें तो यह बहुत जरूर करेंगे दिखने नहीं जरूर करें दो गार्लीशियस थाख जr términ झाल झाल